Hey guys, welcome to students coding community. मैं अभिषेक आप सभी का स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि मैं एक नया प्लेलिस्ट स्टार्ट करने वाला हूं recursion पे, जिसमें हम लोग recursion के बारे में स्टार्टिंग टू एंड सब कुछ पढ़ेंगे। सो डिस्कस करते हैं। So let's start. Okay, तो step number one, how this will go, मतलब कैसे पढ़ेंगे recursion, क्या क्या recursion में टॉपिक पढ़ेंगे, कैसे प्रैक्टिस करेंगे, इन सब चीज़ों पे आज चर्चा शुरू करते हैं। तो स्टेप नंबर वन, पहले हम लोग समझेंगे recursion क्या होता है। लाइक like, हम लोग recursion के बारे में, लाइक हम लोग लूप्स के बारे में काफ़ी पढ़े हैं, तो like it will be a general idea, एक सबको पता होगा कि recursion जो है एक तरह से लूप्स का अल्टरनेटिव है, यानी जो प्रॉब्लम्स हम लूप से बना सकते हैं वो प्रॉब्लम हम recursion से भी बना सकते हैं। मतलब कहीं लूप्स यूजफुल होता है, कहीं recursion यूजफुल होता है, तो डिपेंड करता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम लोगों ने अभी तक लूप्स काफ़ी यूज किया है, लेकिन जैसे ही हम लोग आगे बढ़ेंगे तो हम लोग देखेंगे काफ़ी प्रॉब्लम्स हैं। For example trees, graphs, sometime link list, stack, queues, lot of other possibilities, specially dynamic algorithm. ये सब like advance algorithms and data structures है। यहाँ पर हम लोग recursion का काफ़ी अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। अगर इटरेटिव एल्गोरिथम का यूज़ करें तो कभी-कभी प्रॉब्लम लंबा पड़ जाता है, काफ़ी कॉम्प्लेक्स हो जाता है। तो कि जिस सिचुएशन में इटरेटिव से प्रॉब्लम कॉम्प्लेक्स हो जाएगा हम रिकर्सिव यूज करेंगे, जब रिकर्सिव से कॉम्प्लेक्स हो जाएगा इटरेटिव यूज करेंगे। सो दोनों भाई भाई मान सकते हो। ओके, वन मतलब same side of the, like different side of the same coin, right? Okay great. So हम लोग recursion कैसे सीखें? स्टेप नंबर वन, लाइक हमें बेसिक programming आती है, मतलब लाइक बहुत लोगों को मे बी, लेकिन recursion बहुत लोगों को नहीं आती होगी। लाइक हम लोग के कॉलेज में उतना, या फिर नॉर्मल जब कोर्स करते हैं किसी चीज़ का, पाइथन का या जावास्क्रिप्ट का कुछ भी, तो recursion पर उतना फोकस नहीं किया जाता है। बेसिक programming फंडामेंटल्स पर फोकस किया जाता है, जिसके कारण recursion टोटली मिस हो जाता है। अब प्रॉब्लम ये है तो फिर recursion कैसे सीखना शुरू करें? तो recursion हम लोग काफ़ी बेसिक से सीखना शुरू करेंगे। मतलब जैसे नॉर्मल नंबर्स के प्रोग्राम बनाते हैं, सम ऑफ नंबर्स, मतलब इस लेवल से हम लोग recursion शुरू करेंगे। Print one to five, print five to one, like that. एकदम काफ़ी बेसिक से recursion स्टार्ट करेंगे। उसके बाद धीरे धीरे लेवल बढ़ाएंगे, नंबर्स के डिफरेंट तरह के प्रॉब्लम recursion सॉल्व करेंगे, स्ट्रिंग्स पे जाएंगे, एरेज पे जाएंगे, तो काफ़ी प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। स्टेप नंबर वन हो गया। नंबर टू, लाइक हम लोग बेसिक प्रॉब्लम सॉल्व करने के बाद, सो recursion का जब एक बार हम लोग ने बेसिक प्रॉब्लम सॉल्व कर लिया, उसके बाद हम जाएंगे एडवांस प्रॉब्लम पर, जो जनरली इंटरव्यू में आए होंगे या जो कॉमन अच्छे क्वेश्चंस होते हैं किसी पर्टिकुलर टॉपिक के, डिफिकल्ट क्वेश्चंस, अच्छे क्वेश्चन, मीडियम, हार्ड लेवल, वो सारे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो अब एक सिंपल क्वेश्चन होगा कि सारे के सारे नहीं, सारे के सारे नहीं, स्ट्रिंग्स, एरे से रिलेटेड, क्योंकि लिंक लिस्ट को भी recursion से बना सकते हैं, स्टैक्स एंड क्यू को भी recursion से बना सकते हैं, ट्रीज को भी recursion से बना सकते हैं, ग्राफ्स को भी, डायनामिक एल्गोरिथम को भी। सो लाइक हर जगह जहां लूप आता है वहां recursion यूज कर सकते हैं, राइट। तो हम लोग अभी इस recursion में लाइक recursion पर मोस्ट फोकस करेंगे, ओके, ना ही ट्रीज ग्राफ्स पे। तो एक बार recursion कंप्लीटली सीख जाएंगे, फिर जब ट्रीज पढ़ रहे होंगे तो recursion को ट्रीज में भी यूज करेंगे। परफेक्ट। इसमें हम लोग समझेंगे कि कैसे एक छोटे से लूप को recursion में हम लोग चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग काफी प्रॉब्लम्स लेंगे, पहले एनालाइज करने की कोशिश करेंगे recursion काम कैसे करता है यार, ठीक है। स्टेप नंबर वन, जब recursion काम कर, कर गया, लाइक समझ गए recursion कैसे काम करता है, उसके बाद हम लोग कुछ प्रॉब्लम्स लेंगे, बेसिक बेसिक प्रॉब्लम देखेंगे यहाँ recursion कैसे काम कर रहा है। ऑसम। ये तो हम लोग recursion समझ जाएंगे, ओके recursion समझ गए, recursion ऐसे काम करता है, तुमको एक प्रॉब्लम recursion का दिया हुआ है, तुम एनालाइज कर सकते हो। परफेक्ट। नंबर टू, ये तो बात क्लियर होगी। नंबर टू, अब प्रॉब्लम ये आएगा कि ठीक है recursion तो मैं समझ गया, अब मैं recursion पे देखो समझना एक अलग चीज़ है, जब recursion पर प्रॉब्लम लिखने की बात आती है ना तो वो थोड़ा सा डिफरेंट होता है। आपको समझना इंपॉर्टेंट है, लेकिन थोड़ा सा उसके लिए डिफरेंट थिंकिंग अप्रोच चाहिए। सो फिर हम लोग ट्राई करेंगे वो थिंकिंग अप्रोच करने का, लाइक कैसे अप्रोच करें इस प्रॉब्लम को। कोई भी प्रॉब्लम recursion का दिया हुआ है, किस माइंड से इसको सोचे, कैसे सोचे, क्या अप्रोच होना चाहिए, इसके बारे में डिस्कस करेंगे, ठीक है। उसके बाद जब ये चीज़ डिस्कस हो गया तो लाइक इतना भी नहीं आसान नहीं होगा, लेकिन हाँ recursion थोड़ा सा सिंप्लीफाइड हो जाएगा। और फिर हम लोग जैसे ही मोर प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे it will be much easy. So her topic पर हम लोग कुछ क्वेश्चंस करेंगे और मैं कुछ असाइनमेंट क्वेश्चंस दूंगा, ठीक है। लाइक असाइनमेंट क्वेश्चन का मैं सॉल्यूशन नहीं दूंगा, सिर्फ क्वेश्चंस दूंगा। तुम लोग से एक्सपेक्टेशन रहेगा कि सॉल्यूशन करो और give me comments me the solution. जिसका सॉल्यूशन कमेंट होगा मैं वहाँ हार्ट दे दूंगा, तो तुम लोग को आइडिया लग जाएगा ये सॉल्यूशन करेक्ट है। ऑसम। अगर किस किसी में काफ़ी ज़्यादा रॉन्ग सॉल्यूशन आ रहे हैं किसी प्रॉब्लम के मेरे असाइनमेंट के, तो मैं फिर कोशिश करूंगा उसमें कि उसको मैं किसी चीज़ में कवर कर लूँ। तो जैसे recursion का मैं कंप्लीट प्लेलिस्ट बनाऊंगा, ऐसे ही हर टॉपिक का link list, stack, queues, dynamic algorithm, हर का एक एक प्लेलिस्ट बनाऊंगा, जिसमें उससे बेसिक से लेकर एडवांस तक सारे के सारे टॉपिक्स कवर हो जाए। परफेक्ट। तो ये था recursion पे चर्चा। ओके, सो लाइक आप लोग तो मेरा नाम जानते ही होंगे और ये वीडियो आप लोग को पता है कि Newton school की तरफ से नॉट स्पॉन्सर, उनके तरफ से पावर अप किया जा रहा है। लाइक हम लोग आ, आपको उसके कारण पढ़ा पा रहे हैं। तो Newton school क्या है? Newton school एक ऐसा प्लेटफॉर्म है, मान लीजिए कि आपको चीज़ें आती हो या ना आती हो, ठीक है, ठीक है, आती हो तो आपको अच्छे जॉब मिल सकते हैं, कभी नहीं भी मिल सकते हैं, लाइक डिपेंड करता है ना आपका रीच कितना है, ये सब प्रॉब्लम्स होती है, राइट। Newton school क्या करता है, आपको कंप्लीटली प्रिपेयर करता है around six month of time, पूरा ए टू जेड पढ़ाता है विदाउट एनी फीस।
कोई फीस की कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको स्टार्ट करना है फ्री में स्टार्ट कर सकते हैं आप, इवन ट्रायल क्लास ले सकते हैं जब बैच शुरू होता है एक दो हफ्ते का, चेकआउट कर सकते हैं आप कितने इंटरेस्टेड हैं। If you are like quite good और तुम्हें भी अच्छा लग रहा है, Newton school को भी लग रहा है कि तुम सही हो, then you guys can continue. और जब छः महीना के बाद प्लेसमेंट हो जाएगा फाइव लाख एंड अबव, तो उसके बाद Newton school को आपको फीस देना है, और वो भी ई एम आईज में, दो साल तीन साल E M I totally up to you. Okay, वो भी no cost E M I. Perfect. ये रहा फ्रेशर्स के लिए। अब आ, कुछ लोग कह सकते हैं यार मैं तो ऑलरेडी जॉब कर रहा हूँ चार लाख से, तो मैं पाँच लाख पर क्यों मानूं? तो आपके लिए क्या ऑप्शन है कि आपके जॉब के बेसिस पर एक डिस्कशन होगा Newton school से, वो आपको हायर पैकेज प्रोवाइड कर सकता है, maybe six lakh, seven lakh, eight lakh, जो डिस्कस हुआ है, ठीक है। उसके हिसाब से जब आप उस पैकेज को मतलब when you get that package तभी आपको वो फीस देना पड़ेगा, नहीं तो you are free to enjoy. So thing ये है, Newton school का ऑप्शन ये है कि एजुकेशन पे बर्डन नहीं होना चाहिए लोगों का। ओके, लाइक फीस देकर काफ़ी बर्डन हो जाता है, एक लाख रुपए दो तब पढ़ाऊंगा, ऐसा कोई चक्कर नहीं है। आराम से पढ़ो, जॉब लग जाए फिर चिल मारो। परफेक्ट, ऑसम। सो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में with recursion topics. Tata, bye bye.